चलो ट्वेंटी एट मई पे जो पेपर हुआ था उसके डाउट्स फर्स्ट हम लोग देखेंगे, उसके बाद ट्वेंटी नाइन के देखेंगे। ट्वेंटी एट के थ्री डाउट्स है। तो उसमें क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, यहाँ पे एक ब्लैक बॉडी है, उसका टेम्परेचर है माइनस सेवेंटी थ्री और उसके अराउंड एक दूसरा बॉडी है, उसका टेम्परेचर है ट्वेंटी सेवन। तो आ, हमें फाइंड आउट करना है कि ये जो ट्वेंटी सेवन वाला बॉडी है इसका हीट लॉस का रेट क्या है, इसका हीट लॉस का रेट क्या है, कैसा फाइंड आउट करना है। Net heat transfer per unit area per unit time. तो ये सिग्मा टी रेस टू जो फोर रहता है, sigma T raise to four रहता है, ये per unit area per unit time ही रहता है। तो sigma T raise to four इतना एनर्जी क्या करता है, ट्वेंटी सेवन वाला बाहर देता है, और सिग्मा टी नॉट मतलब सराउंडिंग, सराउंडिंग में कौन है, ये ऑब्जेक्ट है माइनस सेवेंटी थ्री वाला। तो sigma T raise to four से एनर्जी बाहर देगा और sigma T naught raise to four से एनर्जी ले लेगा, ठीक है। तो सिग्मा दोनों से कॉमन निकाला मैंने, तो सिग्मा कितना है five point six seven into ten raise to minus eight, और टेम्परेचर ट्वेंटी सेवन वाले का केल्विन में थ्री हंड्रेड आता है, और सराउंडिंग में कौन है, दूसरा ऑब्जेक्ट है माइनस सेवेंटी थ्री पे, वो कितना आता है टू हंड्रेड, तो उसका सब्ट्रैक्शन करके आंसर इतना आता है, तो ऑप्शन सी आता है, ठीक है। चलो उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में क्या बोला है, ऐसा एक सिलेंडर है, ऐसा एक सिलेंडर है और सिलेंडर का पिस्टन क्या किया, सडनली कॉम्प्रेस किया। सिलेंडर का पिस्टन क्या किया, सडनली कॉम्प्रेस किया। अब सडन कॉम्प्रेशन मतलब क्या है, एडियाबेटिक प्रोसेस। सडन जो प्रोसेस होता है वो एडियाबेटिक रहता है। क्यों? क्योंकि हीट को बाहर जाने में टाइम नहीं मिलता, या फिर बाहर की हीट को अंदर आने में टाइम नहीं मिलता अगर अंदर डिमांड है तो, तो हीट ट्रांसफर को टाइम ही नहीं मिलता, मतलब ये एडियाबेटिक प्रोसेस है। तो एडियाबेटिक प्रोसेस में क्या होता है, T V raise to gamma minus one ये कांस्टेंट रहता है। जब T V raise to gamma minus one constant रहता है तो उसमें क्या होता है, वॉल्यूम कम हो रहा है। इन दिस केस, इस केस में क्या हो रहा है, volume is decreasing. As volume is decreasing temperature को क्या होना पड़ेगा, बढ़ना पड़ेगा। इस इक्वेशन एडियाबेटिक के लिए ये इक्वेशन लगता है, वॉल्यूम कम हो रहा है तो इसके हिसाब से टेम्परेचर को बढ़ना पड़ेगा, तो कॉम्प्रेशन के बाद टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है। तो फाइनल केस में अब टेम्परेचर बढ़ा है, क्या हुआ है, कॉम्प्रेशन के बाद ये पिस्टन नीचे आया तो टेम्परेचर बढ़ा है because of this equation, volume कम हुआ है और प्रेशर भी बढ़ा है, ठीक है। चलो, तो as time passes T decreases, एक मिनट, तो टेम्परेचर बढ़ा है, ठीक है, तो टेम्परेचर बढ़ गया है, तो अब क्या होगा, जैसे जैसे टाइम आगे जाएगा, जैसे जैसे टाइम आगे जाएगा टेम्परेचर कम होगा। क्यों टेम्परेचर कम होगा? क्योंकि अंदर वाला, अंदर वाला हीट धीरे धीरे बाहर जाएगा, अंदर का हीट बढ़ा है ना सराउंडिंग से, सराउंडिंग का और इसका पहले टेम्परेचर सेम था इनिशियली, कॉम्प्रेशन के बाद अंदर का टेम्परेचर बढ़ गया, तो वो अंदर का टेम्परेचर बढ़ गया तो हीट अंदर से बाहर जाना चालू हो जाएगा।
तो अंदर का टेम्परेचर धीरे धीरे कम होगा। एज टेम्परेचर डिक्रीजेस प्रेशर को डिक्रीज ही होना पड़ेगा अंदर। क्यों? क्योंकि इस इक्वेशन से ये इक्वेशन हमेशा होल्ड करता है, PV is equal to nRT। अगर टेम्परेचर अंदर का कम हो रहा है तो किसको कम होना पड़ेगा? प्रेशर को। वॉल्यूम तो सेम है ना, एक बार हमने कॉम्प्रेशन कर दिया उसके बाद बोल रहा हूं मैं, एक बार कॉम्प्रेशन कर दिया उसके बाद वॉल्यूम तो सेम है, टेम्परेचर कम हो रहा है, क्यों? क्योंकि अंदर वाला हीट बाहर देगा, तो इसलिए प्रेशर भी कम होगा। ठीक है, तो ऑप्शन ये करेक्ट ऑप्शन है। चलो उसके बाद क्वेश्चन नंबर 41 है। 41 है कार्नट इंजन के रिलेटेड है। T1 सोर्स का टेम्परेचर यहाँ पे दिया है three twenty seven degree, T2 temperature sink का है ट्वेंटी सेवन दिया है, और बाहर से अंदर हीट आता है 80 किलो कैलोरी, और वर्क कितना होता है वो हमको पता नहीं है। तो एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या रहता है? Work done upon heat provided, और उसको ही कार्नट इंजन को ये हमेशा चलता है, वर्क अपॉन एनर्जी हमेशा चलता है। और अगर वो कार्नट इंजन है तो उसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? T one minus T two upon T one. Carnot engine मतलब जिस इंजन का एफिशिएंसी हाईएस्ट है उससे एफिशिएंसी ज्यादा हो नहीं सकता, उसको हम लोग बोलते हैं कार्नट इंजन। और कार्नट इंजन का ही एफिशिएंसी टी वन टी टू में लिख सकते हैं। बाकी ये डब्ल्यू अपॉन क्यू फॉर्मूला हर जगह पे चलता है। तो डब्ल्यू अपॉन क्यू, क्यू कितना दिया है 80 इज इक्वल टू कैसा, यहाँ पे मैंने 327 लिया था, लेकिन 327 लिया तो चलता है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि केल्विन में टेम्परेचर चाहिए, तो उसको मैंने कन्वर्ट किया केल्विन में 327 का 600 माइनस 27 मतलब 300 अपॉन टी वन। तो ये सॉल्व करके वर्क कितना मिलता है 40 किलो कैलोरी। ठीक है, 28 के डाउट्स खत्म होते हैं। अब हम लोग चालू करेंगे 29 के डाउट्स। चलो क्वेश्चन नंबर 10 में क्या बोला है, work done in spring A to the work done in spring B. ये हमको 29 के चालू हो गए। Work done in spring A to the work done in spring B, ये हमको फाइंड आउट करना है। अब बोला क्या है, दोनों स्प्रिंग्स को सेम फोर्स लगाया, दोनों स्प्रिंग्स को सेम फोर्स लगाया और एक्सटेंड किया। तो F A upon F B force on first spring upon force on second spring is, spring is equal to 1, क्योंकि फोर्स से सेम है बोला है ना। तो फोर्स कितना रहता है के एक्स, तो पहले स्प्रिंग के लिए के वन एक्स ए और दूसरे स्प्रिंग के लिए के टू, उसका के टू है और उसका एक्सटेंशन एक्स बी मैंने पकड़ा है, तो ये रेशो आता है। ठीक है, तो देखो वर्क का हमको रेशो फाइंड आउट करना है, तो वर्क का फॉर्मूला क्या रहता है हाफ के एक्स स्क्वायर, तो ऊपर हाफ के एक्स स्क्वायर अपॉन नीचे हाफ के x square, half half cancel होता है, तो K one upon K two into क्या आता है K one upon K two into X A upon X B का स्क्वायर। तो X A upon X B कितना आता है, लेकिन X A upon X B यहां से कैलकुलेट करें, X B, X A upon X B, तो इधर जाके क्या बनता है K two upon K one. तो X A upon X B को मैंने लिखा है के टू अपॉन के वन का स्क्वायर, सॉल्व करके के टू बाई के वन आता है, करेक्शन है, ऑप्शन सी करेक्ट है।
ठीक है, चलो क्वेश्चन नंबर इलेवन इलेवन में क्या बोला है देखो वो जो एसएचएम है वो एक्सट्रीम से स्टार्ट होता है। अब एक्सट्रीम से इधर से भी स्टार्ट हो सकता है या फिर इधर से भी स्टार्ट होता है। ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है राइट की तरफ़। देखो अभी मैं अल्फ़ा का वैल्यू डिफरेंट डिफरेंट बोलता हूँ, तुम लोग याद रखो। अगर मीन पोजीशन से मोशन स्टार्ट होता है और टुवर्ड्स राइट जा रहा है तो यहाँ से राइट जा रहा है पॉजिटिव एंड की तरफ़ स्टार्ट कर रहा है मोशन तो अल्फ़ा कितना लेने का? ज़ीरो। अगर एसएचएम यहाँ से स्टार्ट होता है टुवर्ड्स लेफ़्ट जा रहा है तो कितना लेने का अल्फ़ा? पाई बाई टू। अगर यहाँ से स्टार्ट हो रहा है बीच में से और निगेटिव की तरफ़ जा रहा है, पॉजिटिव की तरफ़ नहीं, पॉजिटिव की तरफ़ जा रहा है तो ज़ीरो, और निगेटिव की तरफ़ जा रहा है तो क्या लेने का? पाई, अल्फ़ा का वैल्यू, ईपोक का वैल्यू। और निगेटिव एंड पे स्टार्ट हो रहा है तो थ्री पाई बाई टू। अब एक्सट्रीम पे बोला है वहाँ पे तो alpha three pi by two भी रह सकता है या फिर पाई बाई टू भी रह सकता है, लेकिन मैंने पाई बाई टू पकड़ा है। वहाँ पे फ्रीक्वेंसी कितना दिया है? 60 वाइब्रेशंस पर मिनट दिया है, तो मतलब एक वाइब्रेशन होता है एक सेकेंड में। 60 मैंने सेकेंड्स डाला मिनट के लिए, 60 सेकेंड्स डाला तो 60 60 जाता है, वन वाइब्रेशन पर सेकेंड, मतलब फ्रीक्वेंसी कितना है? वन हर्ट्ज है। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी कितना है? वन हर्ट्ज है। ठीक है, चलो तो x is equal A sine omega t plus alpha अपना स्टैंडर्ड इक्वेशन है। अल्फा कितना है? पाई बाई टू दिया था वो, वो मैंने पुट किया pi by two, omega two pi into frequency into time, तो एन यहाँ पे था ना, एन इधर से निकाला वन, वो यहाँ पे मैंने पुट किया वन, और एम्पलीट्यूड जितना दिया है उतना पुट किया जीरो पॉइंट वन। अब क्या बोलता है इधर कि time is equal to two seconds पे एक्स फाइंड आउट करो, तो टाइम मैंने यहाँ पे टू पुट किया तो two into two four pi होता है, प्लस पाई बाई टू, तो zero point one sine four pi plus pi by two. तो फोर पाई प्लस माइनस करने से टू पाई प्लस माइनस करो, फोर पाई प्लस माइनस करो, सिक्स पाई प्लस माइनस करो, कुछ फर्क नहीं पड़ता, वही का वही रहता है। तो zero point one as it is, तो साइन फोर पाई लिया नहीं लिया तो चलता है, तो साइन ऑफ कितना? पाई बाई टू ही लेने का, साइन ऑफ कितना? पाई बाई टू ही लेने का, तो sine of pi by two कितना रहता है? One. Sine of pi by two मतलब साइन नाइनटी। फोर पाई ऐड किया, टू पाई ऐड किया तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, जो एंगल ऐड किया है उसका ही बस साइन ले लो, कौन से भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के लिए चलता है। अगर यहाँ पे tan four pi plus pi by two था, अगर यहाँ पर tan four pi plus pi by two रहता था तो भी क्या लेने का, फोर पाई को पकड़ने का ही नहीं, directly tan pi by two लेने का। कौन सा भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन रहने दो, यहाँ पे टू पाई है, फोर पाई है, सिक्स पाई है, एट पाई है, इवन पाई है, तो उसको पकड़ा नहीं तो चलता है, डायरेक्टली साइन ऑफ वो जो एंगल है उसका ले लो। तो sine pi by two one है, कैलकुलेट करके आंसर जीरो पॉइंट वन आता है। ठीक है, तुम लोग थ्री पाई बाई टू भी पकड़ के करो आंसर, तो यहाँ पे बस माइनस जीरो पॉइंट वन आएगा और माइनस ऑप्शन में नहीं है तो यही ऑप्शन लिखना पड़ेगा फाइनली जीरो पॉइंट वन। ठीक है, चलो question number thirteen. Question number thirteen में क्या बोला है, जब वेलोसिटी u1 है तब डिस्प्लेसमेंट x1 है। एसएचएम का जब वेलोसिटी u1 है तब डिस्प्लेसमेंट कितना है, x1 है। तो यहाँ पे मैंने कौन सा फॉर्मूला यूज किया है, v is equal to omega root a square minus x square. V is equal to omega root a square minus x square. Square किया दोनों तरफ तो v square is equal to omega square a square minus x square. Question number 13 चल रहा है। तो जब वेलोसिटी u1 था तब डिस्प्लेसमेंट x1 दोनों पुट किया। जब वेलोसिटी u2 बन गया तब डिस्प्लेसमेंट कितना बनता है x2, वो भी दोनों पुट कर दिया। और दोनों को मैंने सब्ट्रैक्ट किया है, फर्स्ट और, अ, सेकंड को मैंने सब्ट्रैक्ट किया तो क्या आता है u1 square minus u2 square left की तरफ और राइट की तरफ ओमेगा स्क्वायर ए स्क्वायर, और यहाँ पर omega square a square cancel होता है। ऊपर क्या बचता है फिर माइनस इधर का minus omega square x one square minus omega square x one square, और यहाँ नीचे क्या बचता है माइनस करना है ना नीचे वाला, तो वो माइनस वो और यहाँ का माइनस प्लस बनता है, तो omega square x two square क्या आता है omega square x two square. नीचे वाला माइनस करना है ना तो माइनस वाला वो माइनस और ये माइनस, तो दोनों मिलके प्लस बनता है। ठीक है, चलो तो उसको ही थोड़ा सिंप्लीफाई करके मैंने ऐसा लिखा है, देखो कैसा आता है। पॉज करके देखते जाओ, तुमको जब समझ में नहीं आता वीडियो पॉज करके देखते जाओ। तो ये ऐसा है। तो अब हमको टाइम पीरियड चाहिए, क्वेश्चन में पूछा है टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड के लिए क्या है two pi upon omega, two pi यहाँ से ओमेगा का ये रूट निकाला, इधर डाला, ये, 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 यही आंसर है अपना ऑप्शन डी। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फिर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40, उसमें क्या दिया है, मास दिया है, एम्पलीट्यूड दिया है, टाइम पीरियड दिया है, और क्या बोला है वहाँ पे कुछ तो ऐसा बोला है कि, अ, x is equal to six point five, मतलब यहाँ का पॉइंट, ये यहाँ पे 13 है फुल एम्पलीट्यूड, ये यहाँ पे माइनस थर्टीन है, तो यहाँ पे आएगा बीच में 6.5 और यहाँ पे आएगा बीच में माइनस सिक्स पॉइंट फाइव। तो इधर वाला 6.5 से इधर वाले माइनस सिक्स पॉइंट फाइव तक जाने के लिए, इधर से इधर जाने के लिए कितना टाइम लगता है ऐसा पूछा है। ठीक है, क्वेश्चन क्लियर, एसएचएम है और बी से 6.5 डिस्प्लेसमेंट से माइनस सिक्स पॉइंट फाइव तक जाने के लिए कितना टाइम लगता है ये पूछा है। ठीक है, तो पूरा इधर जाने का उसके लिए कितना टाइम लगता है टी बाई फोर, पूरा इधर जाने का वापस इधर आने का इसके लिए टाइम लगता है टी बाई टू। तो इधर से सेंटर तक ही जाने का है, इधर से सेंटर तक ही जाने का है, उसके लिए टाइम टी बाई एट नहीं लगता, उसके लिए टाइम टी बाई एट नहीं लगता। ऐसा लगता है अपन को क्या कि वन फोर्थ प्रोसेस को इधर से इधर जाना मतलब वन फोर्थ प्रोसेस, इसको टी बाई फोर लगता है, तो इधर से आधा जाने के लिए टी बाई एट उसका आधा लगता होगा, लेकिन वैसा नहीं होता। शुरुआत में फास्ट जाता है, शुरुआत में ऑब्जेक्ट फास्ट जाता है इधर तक, इसके बाद स्लो होता है। तो यहाँ से यहाँ तक आने के लिए कितना टाइम लगता है टी बाई ट्वेल्व, फास्ट होता है काम। ओ से बी तक आने तक टाइम कितना लगता है? टी बाई ट्वेल्व रट्टा करके रखो, तुम लोग कैलकुलेट भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि डिफिकल्ट है, कैलकुलेट कर सकते हो। X is equal to A sine omega T पकड़ो, x is equal to A sine omega T पकड़ो, और डिस्प्लेसमेंट कितना है? एम्पलीट्यूड का आधा हो गया ना, बी तक आया मतलब डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ? एम्पलीट्यूड का आधा। तो x को ले लो ए बाई टू, तो x को ले लो ए बाई टू, तो A by two is equal to A sine omega T, उसको सॉल्व करो तो टी आता है टी बाई ट्वेल्व आता है, कैपिटल टी बाई ट्वेल्व। तो यहाँ से आधे डिस्टेंस तक जाने के लिए टाइम लगता है टी बाई ट्वेल्व, और इसके आगे एंड तक जाने के लिए टाइम लगता है टी बाई सिक्स, और टी बाई सिक्स और टी बाई ट्वेल्व इनका एडिशन करके देखो बराबर टी बाई फोर आता है। तो ओ से ए तक जाने के लिए टी बाई फोर, ओ से बी तक जाने के लिए टी बाई ट्वेल्व, और बी से ए तक जाने के लिए टी बाई सिक्स। तो अपन को कहाँ से कहाँ जाना है? देखो अभी वापस मैं रिपीट करता हूं, ओ से B T by twelve, B से ए टी बाई सिक्स, उल्टा आ रहा है अभी, ए से बी उतना ही लगता है टी बाई सिक्स, और बी से ओ वापस उतना ही लगता है टी बाई ट्वेल्व। तो ये एक टी बाई ट्वेल्व लगेगा, और यहाँ से यहाँ जा, तक जाने के लिए और एक टी बाई ट्वेल्व लगेगा। तो टी बाई ट्वेल्व का टू टाइम्स मतलब कितना? टी बाई सिक्स लगेगा। तो क्या है, टी अपना ट्वेल्व है अपॉन सिक्स, तो टू सेकेंड्स आंसर आएगा टू सेकेंड्स। सिक्सटीन में क्या बोला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में, एम्पली है पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी सेम है, जब ये दोनों सेम है तब डिस्प्लेसमेंट और एम्पलीट्यूड का रेशियो निकाला, ऐसा बोला है। तो दोनों सेम मैंने यहाँ पे पकड़ा, ये है लेफ्ट वाला पोटेंशियल एनर्जी, ये राइट वाला है काइनेटिक, तो हाफ हाफ कैंसिल हो गया, M M omega omega cancel सब। तो क्या आया, X square is equal to इधर का राइट का A square minus X square, तो माइनस एक्स स्क्वायर इधर लिया मैंने, two X square is equal to A square, तो X square upon A square is equal to ये इधर टू लिया तो वन बाई टू, रूट लिया तो एक्स बाई ए ही निकालना है, एक्स मतलब डिस्प्लेसमेंट, ए मतलब एम्पलीट्यूड, तो एक्स बाई ए कितना है plus minus one by root two, तो प्लस ऑप्शन में है तो प्लस लिखो ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर 18 देखो, काइनेटिक एनर्जी ऑक्सीजन और काइनेटिक एनर्जी हाइड्रोजन का कंपैरिजन करना है। अभी दोनों का टेम्परेचर सेम बोला है, क्या आउटी क्वेश्चन था, दोनों का अगर टेम्परेचर सेम बोला है तो दोनों का काइनेटिक एनर्जी सेम ही आएगा। मॉलिक्यूल का काइनेटिक एनर्जी का, मॉलिक्यूल के काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला क्या है, थ्री बाई टू के टी। अब के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है, टेम्परेचर भी सेम है बोल रहा है तो सेम ही रहेगा ना, वन, तो रेशियो वन आता है दोनों का सेम, ऑप्शन सी। 19 देखो, volume versus temperature graph draw किया है P1 P2 दो दो प्रेशर से, और दोनों, अ, दोनों वक्त क्या है सेम मोल से, वहाँ पे दिया है क्वेश्चन में मोल सेम दिया है, मास सेम दिया है या फिर मोल सेम ही दिया है, देखो क्या दिया है। तो PV is equal to mu R T, मैं क्या करता हूँ यहाँ पे वर्टिकल लाइन ड्रॉ करता हूँ, तो वर्टिकल लाइन पे क्या सेम रहता है, टेम्परेचर सेम रहता है, वर्टिकल लाइन पे टेम्परेचर सेम रहता है। तो सी का और ए का, ये सी और ये ये दोनों पॉइंट्स के लिए टेम्परेचर सेम है, लेकिन वॉल्यूम किसका बड़ा है? सी का वॉल्यूम बड़ा है और ए का वॉल्यूम छोटा है। सी का वॉल्यूम बड़ा है, ए का वॉल्यूम छोटा है। अब PV is equal to mu R T, PV is equal to mu R T, A और सी दोनों के लिए, ए और सी दोनों के लिए क्या है? Mu number of mole same है, आर सेम है, वो तो हमेशा सेम ही रहता है, और टी भी सेम है ना, वर्टिकल लाइन पे टेम्परेचर सेम है। तो पॉइंट ए और पॉइंट सी इन दोनों के लिए क्या है? टेम्परेचर सेम है। तो left right hand side, right hand side at point A और एट पॉइंट सी सेम है, म्यू आर टी सभी सेम है, तो ए और सी के लिए राइट हैंड साइड सेम है, तो लेफ्ट को भी सेम होना पड़ेगा। तो लेफ्ट को सेम होने के लिए क्या प्रॉब्लम? तो पीवी कांस्टेंट है, ए और सी, ए और सी इन दोनों पॉइंट्स के लिए पीवी कांस्टेंट है। तो सी का वॉल्यूम बड़ा है, सी का वॉल्यूम बड़ा है, तो सी के प्रेशर को छोटा होना पड़ेगा। सी का, तो सी का वॉल्यूम बड़ा है इसलिए सी के प्रेशर को कम होना पड़ेगा, और ए का वॉल्यूम छोटा है तो ए के प्रेशर को बड़ा होना पड़ेगा। ए मतलब कौन सा है? P1 pressure है, और सी मतलब कौन सा है? P2 pressure है। तो P2 छोटा है, P1 बड़ा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20। क्या कुत्ता है कि ये? चलो तो नेक्स्ट क्वेश्चन, कुत्ता शांत हो गया है, अभी चालू करते हैं रिकॉर्डिंग। तो नेक्स्ट क्या है, क्वेश्चन नंबर 20 है। तो 20 में क्या है, ऐसा सिलेंडर है, सिलेंडर में एक पिस्टन है बीच में, ऊपर मास एम का गैस है, नीचे मास 2m का गैस है, और, अ, सेम टेम्परेचर पे सब दोनों गैस, ऊपर का गैस नीचे का गैस सेम टेम्परेचर पे है। और बोला क्या है, ये पिस्टन, अ, क्या बोला है, हाँ ये 2m वाला जो गैस है वो कितना वॉल्यूम, कितना फ्रैक्शनल वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा। ये डबल मास 2m वाला जो, अ, गैस है वो कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा, ठीक है। तो इस गैस से इसका मास डबल है, वही है मॉलिक्यूलर वेट सेम गैस है, तो इससे इसका मॉलिक्यूलर वेट डबल है, ठीक है, डबल नहीं सॉरी मॉलिक्यूलर वेट सेम है, मास डबल है, तब इससे इसका मास डबल है तो नंबर ऑफ मोल्स भी क्या हो जाएँगे अपने आप डबल। तो न, जितना नंबर ऑफ मोल्स रहता है उतना उसका वॉल्यूम रहता है। वॉल्यूम नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड करता है, गैस को, गैस में वॉल्यूम नंबर ऑफ मोल्स पे डिपेंड करता है। तो इससे इसका नंबर ऑफ मोल्स डबल है तो वॉल्यूम भी डबल रहेगा। तो ये अगर वॉल्यूम we capture करता है तो ये दूसरा वाला कितना वॉल्यूम कैप्चर करेगा, टू we. ये we capture करेगा वॉल्यूम, तो ये डबल वॉल्यूम कैप्चर करेगा टू we. तो टोटल वॉल्यूम कितना हो गया, थ्री we. यहाँ का वी और यहाँ का टू we, तो टोटल सिलेंडर का वॉल्यूम कितना हो गया, थ्री we. तो फ्रैक्शनल फ्रैक्शनल वॉल्यूम कितना आ, एक मिनट तो फ्रैक्शनल वॉल्यूम कितना ऑक्यूपाई किया मैंने यहाँ पे थोड़ा उल्टा आ, किया है, क्या बोला है, इसने वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया वी बोला था मैंने, लेकिन यहाँ पे मैंने नीचे क्या पकड़ा है, इसने वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया we by three, तो ये कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा टू we by three, तो we by three और उसका double two we by three दोनों मिलके बराबर कितना होता है, टोटल वॉल्यूम we होता है। तो ये वाला कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है, इससे डबल, तो टू we by three, और ऊपर वाला कितना करता है we by three. तो फ्रैक्शनल वॉल्यूम कितना आया, ये है वॉल्यूम ऑक्यूपाइड बाय बड़ा mass divided by total volume, divided by total volume मतलब वी वी कैंसिल हो जाएगा, आंसर क्या आएगा टू बाई थ्री। तो फ्रैक्शनल वॉल्यूम कितना आता है टू बाई थ्री। तो एम कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है वन थर्ड, और टू एम कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है टू थर्ड। उसके बाद एक क्वेश्चन नंबर 22, 22 में वी आर एम एस का, एक मिनट थोड़ा क्वेश्चन रीड करता हूं मैं, चलो चलो तो 22 में क्या है, V R M S 327 degree पे और वी आर एम एस कुछ तो टेम्परेचर टी है, उनका रेशियो है one upon, one by two, मतलब टेम्परेचर टी पे वी आर एम एस क्या बनता है, आधा बनता है, जितना 327 पे था उससे टी टेम्परेचर पे वी आर एम एस क्या बनता है आधा, तो ऊपर का 1 और वी आर एम एस पे कितना हो गया वन बाई टू हो गया, आधा बन गया। Is equal to root of V R M S किसको प्रोपोर्शनल रहता है, root of temperature, temperature kelvin में चाहिए तो रूट ऑफ टेम्परेचर लिखा 227 को मैंने केल्विन में कन्वर्ट किया है, और ये नया टेम्परेचर जहां पर आर एम एस वेलोसिटी आधा बनता है वो वाला ये टेम्परेचर है। तो लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व किया तो ये 2 आता है, दोनों तरफ स्क्वायर किया तो 2 का स्क्वायर यहाँ पे 4 आता है, इसका स्क्वायर कितना आता है रूट निकल के जाता है, तो ऊपर आता है 600 और नीचे टी। इसको सॉल्व करने के बाद टेम्परेचर आता है कितना 150 केल्विन। तो डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए 273 से सब्ट्रैक्ट किया, 273 सब्ट्रैक्ट किया इसमें से, तो माइनस वन ट्वेंटी थ्री आंसर आता है। टेम्परेचर कितना माइनस वन ट्वेंटी थ्री। 23 बोनस है, इन the above question बोला है और अबव उससे उधर उसका ऊपर वाला क्वेश्चन है ही नहीं, उस, उधर दूसरा क्वेश्चन ही उधर, तो वो बोनस है। 33 में क्या है, ऐसा एक नाइक्रोम वायर है, ऐसा एक बहुत लंबा वायर है और उसमें से करंट भेजना है, इसमें से करंट भेजना है, इसका डायमीटर कितना है 1 मिलीमीटर, और ये छोटा वायर बड़े सिलेंडर पे ऐसा गोल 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 वाउंड किया है, कितना टर्न है उसका एन टर्न है। तो ये जो वायर है लंबा वायर है, इसका हमें रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है, ये लंबे वायर का रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है, लेकिन ऐसा है लंबा नहीं रखा, ऐसा गोल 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 करके वाउंड करके रखा है इस पे, ठीक है, ओके।
तो रेजिस्टेंस कितना दिया है, वहाँ पे बोला है कि रेजिस्टेंस है 20, तो रेजिस्टेंस मैंने 20 लिया। रो कितना दिया है, ten raise to minus six, तो ten raise to minus six लिया मैंने। लेंथ कितना दिया है, जो नाइक्रोम वायर है जिसका भी रेजिस्टेंस निकालना है वो ऐसा नहीं रखा, लेकिन स्ट्रेट नहीं रखा, वो वाउंड किया है गोल गोल गोल। तो उसका लेंथ कैसे निकालने का, एक कितने टर्न से, एन टर्न से, तो two pi R into N, एक राउंड का लेंथ कितना हो गया टू पाई आर, और ऐसे कितने राउंड है, एन राउंड, तो two pi R into N L length हो गया। और एरिया कितना यहाँ पे pi R square, pi R square area कितना, ये डायमीटर दिया है, ये रेडियस नहीं है, पाई आर स्क्वायर इसका डायमीटर लेना पड़ेगा। इसका रेजिस्टेंस निकालना है, इसका नहीं रेजिस्टेंस निकालना, इस नाइक्रोम वायर का रेजिस्टेंस निकालना है, सिलेंडर का नहीं निकालना। तो नाइक्रोम का ही एरिया चाहिए, ये जो यहाँ पे एरिया है ये नाइक्रोम का चाहिए, ठीक है। चलो तो देखो ten raise to minus six का rho ten raise to minus six, two pi R, two pi into R, R कितना है, ये जो एक सर्कल है उसका हमें लेंथ फाइंड आउट करना है। एक जो सर्कल है एक बार गोल घुमाया वायर को तो कितना लेंथ का वायर हो जाएगा, टू पाई आर का। तो टू पाई इंटू इस राउंड के लेंथ के लिए आर इधर का चाहिए, तो टू पाई इंटू are कितना है, टू पॉइंट फाइव है, सेंटीमीटर है इसलिए ten raise to minus two into N. समझ रहे हैं ना, लेंथ के लिए जो रेडियस चाहिए, लेंथ में जो रेडियस है वो इसका रेडियस है, क्योंकि एक सर्कल का, एक सर्कल का रेडियस टू पाई आर, इस पे गोल घुमाया ना, तो टू पाई आर इधर का इंटू एन टर्न्स। और जो नीचे है वो किसका एरिया रहता है, जिस एरिया से करंट जा रहा है उसका एरिया। करंट इधर से नहीं जा रहा, करंट इधर से नहीं जा रहा, करंट इस नाइक्रोम वायर के अंदर से जा रहा है, करंट इधर से नहीं जा रहा, करंट इस नाइक्रोम वायर के अंदर से जा रहा है, तो नाइक्रोम का एरिया चाहिए। तो नीचे वाला एरिया नाइक्रोम का, मतलब ये वन मिलीमीटर है इसका डायमीटर, वो इधर मैंने लिखा है। तो वो सब लिखा। नीचे क्या है, पाई आर स्क्वायर, लेकिन आर नहीं है इसलिए मैं pi D square upon four, ये फॉर्मूला मैंने यूज किया है एरिया के लिए, पाई इंटू डायमीटर का स्क्वायर अपॉन फोर, ये भी चलता है। तो डायमीटर कितना, ten raise to minus three, उसका square into one upon four लिया है। तो इसको सॉल्व किया है, इसको सॉल्व करने के बाद हंड्रेड आता है नंबर ऑफ टर्न्स, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। जितने भी डाउट्स के वीडियोस है वो तुम लोग देखो और देख के मत बैठो, देख के तुम खुद सॉल्व करो। हर एक डाउट, हर एक क्वेश्चन जो तुमको नहीं आता वो तुम खुद सॉल्व करो। एक एक वीडियो बनाने में बहुत टाइम लग रहा है, अराउंड टू आवर्स लगता है। ये एक जो वीडियो लगता है बीस पच्चीस मिनट का रहता है, लेकिन कितना लगता है, टू आवर्स। सॉल्व करने के लिए टाइम लगता है, सॉल्व करने के बाद उसके बाद वीडियो बनाने के लिए टाइम लगता है, वीडियो कन्वर्ट करने के लिए टाइम लगता है, वीडियो कन्वर्ट के बाद अपलोड करने के लिए टाइम लगता है। अभी जो देखा, अभी जो हुआ, कुत्ता भौंकता है तो तब वीडियो, अ, अपलोड बंद करना पड़ता है। जब वीडियो रिकॉर्डिंग होता है तो फैन को बंद करना पड़ता है, गर्म हो रहा है इतना, ओके।
तो मेरा रिक्वेस्ट क्या है, इतना सब तुम्हारे लिए मैं कर रहा हूँ, मेरा रिक्वेस्ट क्या है, तुम लोग जितने भी मैं वीडियोस बना रहा हूँ अच्छे से सुनो और हर एक डाउट सॉल्व करो, हर एक डाउट सॉल्व करो। जब तुम सॉल्व करोगे तभी दिमाग में जाएगा, नहीं तो दो तीन दिन में भूल जाओगे। वीडियो देख के मत छोड़ो, देख के सॉल्व करो, ओके। सीरियसली अगर प्रिपरेशन करना है तो देख के सॉल्व करो, तभी अच्छा प्रिपरेशन होगा, ठीक है। चलो तो 36, नहीं तो तुम्हारे बाकी टीचर जैसा कुछ काम नहीं कर रहे, घर पे सो रहे, तुम्हारा फी फी लेके बैठे, वैसा मैं भी कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हारा अच्छा स्कोर हो, हो जाए इसलिए मैं यहाँ पे वीडियो अच्छा बना रहा हूँ, तुम लोग उसका बेनिफिट ले लो, ठीक है। चलो तो ये यहाँ पे ऐसा सर्कल है और resultant resistance find out करो बोला है। तो यहाँ पर पॉइंट बी दिया है, ये वाला, ये वाला पॉइंट ए मैंने एज्यूम किया है। तो जब तक कंडक्टर रहता है एक ही पॉइंट एज्यूम करने का, जब तक कंडक्टर रहता है एक ही पॉइंट एज्यूम करने का, क्योंकि एक ही वोल्टेज रहता है, कंडक्टर इक्विपोटेंशियल सरफेस रहता है। तो यहाँ का पॉइंट ए है, तो ये पूरा ए भी ए पॉइंट है, ये पॉइंट भी ए है और यहाँ का पॉइंट भी ए है, ठीक है। ये वो नीचे का है, यहाँ का पॉइंट भी ए है। तो यहाँ पे मैंने बी ड्रॉ किया है और यहाँ पे मैंने ए ड्रॉ किया है, यही डायग्राम मैं वापस से ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। तो, तो टू are देखो, टू are कहाँ पे है, बी और ओ के बीच में, तो ओ मैंने यहाँ पे बीच में ही ले लिया। टू are किधर है, बी और ओ में, तो बी पे स्टार्ट होता है टू are और ओ पे एंड होता है, यहाँ पे मैंने टू are लिया। सिक्स are किधर है, ये वाला सिक्स आर, ओ और ए वाला पॉइंट, ये पॉइंट कौन सा है, ए है, तो सिक्स आर ओ और ए के बीच में, तो सिक्स आर ओ और ए यहाँ पे है, ए इन दोनों पॉइंट्स के बीच में लिया सिक्स आर. ये वाला सिक्स आर ओ और ए के बीच में ये, तो दूसरा वाला सिक्स बार सिक्स आर भी ओ और ए इनके बीच में ये, और तीसरा वाला सिक्स आर ये भी कहाँ पे है, ओ और ये ए इनके बीच में है, तो ओ और ए इनके बीच में, तीसरा वाला भी सिक्स आर, तो ये तीनों पैरेलल है और ये टू are, तो ये पैरेलल का रिजल्टेंट कितना आता है, टू are आता है, और ये वाला two R, two R, two R कितना बनता है, फोर are, ठीक है। चलो question number thirty seven, thirty seven का भी मैंने रिजल्टेंट डायग्राम वहां पे निकाला है, तो थोड़ा इसको आ, क्या हो गया, एक मिनट, तो इसको थोड़ा मैं साइज कम करता हूं, ओके। चलो यहाँ पे देखो, अभी इसका ये जो डायग्राम है, इसका रिजल्टेंट डायग्राम मैंने ऊपर निकाला है। तो देखो डी पॉइंट यहाँ पे ड्रॉ किया मैंने, सी पॉइंट यहाँ पे ड्रॉ किया, डी इधर है, सी इधर है। डी और सी के बीच में क्या है, डी और सी के बीच में बैटरी है, तो मैंने बैटरी ड्रॉ किया।
बैटरी का पॉजिटिव किधर है? डी की तरफ है, और निगेटिव किधर है? सी की तरफ। तो बैटरी का पॉजिटिव डी की तरफ, बैटरी का निगेटिव सी की तरफ, ठीक है, नो प्रॉब्लम। चलो ये वाला लाइन देखो अभी डीबीसी वाला लाइन, डीबीसी वाला लाइन में कितने रेजिस्टेंसेस है? 555, और डीबीसी लाइन क्या है? डी पे स्टार्ट होता है, सी पे एंड होता है। तो यहाँ पे मैंने एक लाइन किया, डी से स्टार्ट होता है, बी और सी, डीबीसी लाइन, ये वाला है डीबीसी लाइन। यहाँ दो रेजिस्टेंसेस के बाद बी है, डी के बाद दो रेजिस्टेंसेस है उसके बाद बी, डी के बाद दो रेजिस्टेंसेस है उसके बाद बी। ये पॉइंट डी है तो ये भी डी ही रहता है, जब तक कंडक्टर रहता है तो सेम ही पॉइंट रहता है, क्योंकि सेम ही पोटेंशियल पकड़ने का, पोटेंशियल चेंज नहीं होता। तो ये वाला लाइन देखो, डी ए सी वाला लाइन, डी के बाद एक रेजिस्टेंस, उसके बाद ए, फिर सी, डी के बाद एक रेजिस्टेंस, उसके बाद ए, फिर दो रेजिस्टेंस, फिर सी। तो यही डायग्राम, इसी डायग्राम को मैंने यहाँ पे रीड्रॉ किया है, ठीक है। तो अभी ये और एक बार मैंने नीचे डायग्राम ड्रॉ किया, यहाँ पे मैंने सॉल्व किया, अब थोड़ा उसको जूम करेंगे, ओके। देखो अब, आ, अब देखो ये ऊपर वाला लाइन और ये नीचे वाला लाइन सेम है, 5 5 5 रेजिस्टेंस, यहाँ पर भी 5 5 5 रेजिस्टेंस, तो दोनों क्या है? सेम है। तो, तो क्या है, ऊपर वाली लाइन में और नीचे वाली लाइन में करंट तो सेम जाएगा, तो करंट का फॉर्मूला क्या है? V upon are. तो V potential कितना दिया है इस लाइन को, इस लाइन को कितना पोटेंशियल मिला, ये 2 वोल्ट पूरा का पूरा मिला, पैरेलल है तो इस लाइन को और ऊपर वाली लाइन को पोटेंशियल डिफरेंस क्या है? सेम है। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना मिला इस लाइन को? 2 divided by resistance, V upon R, resistance कितना है? 555, तो 15, तो 2 बाई फिफ्टीन, इधर भी करंट ऊपर भी करंट कितना? 2 बाई फिफ्टीन। अब इस पॉइंट का पोटेंशियल मैं डी पक-, वी डी पकड़ता हूं, तो इस पॉइंट का भी पोटेंशियल वी डी आता है, क्योंकि कंडक्टर पे पोटेंशियल चेंज नहीं होता, और इस पॉइंट का भी पोटेंशियल वी डी आता है। तो वी ए का पोटेंशियल कैसे निकालेंगे हम लोग? वी ए का पोटेंशियल, वी ए का पोटेंशियल डी का जितना है उसमें से ये रेजिस्टेंस कुछ तो खा लेगा। वी ए का पोटेंशियल कैसे निकालेंगे? डी का पोटेंशियल माइनस ये रेजिस्टेंस कुछ तो खाएगा, तो we potential D का, यहाँ पोटेंशियल डी का, उसमें से ये कुछ तो खाएगा। ये रेजिस्टेंस कितना खाता है? आई इंटू are, तो आई कितना है? टू बाई फिफ्टीन, और ये आर कितना है? 5। तो ये आया वी ए का पोटेंशियल। थोड़ा सिंप्लीफाई करके यहाँ पे लिखा है मैंने। बी का पोटेंशियल कितना आएगा? जो भी वी डी का पोटेंशियल है, डी का पोटेंशियल है, उसमें से ये दो रेजिस्टेंस खा लेंगे, जो बचा है बी को मिलेगा। तो बी का पोटेंशियल कितना? डी माइनस I R, ये दोनों मिलके कितने खाते हैं? दोनों में करंट कितना है? Two by fifteen into R, दोनों का रेजिस्टेंस कितना है? इसका 5 और इसका 5, तो कितना? 10।
तो V D minus I R, V D यहाँ पे था, उसमें से ये दोनों ने थोड़ा थोड़ा खाया, तो बी को कितना में बी को, अ, कितना मिला, V D minus I R. तो इसको भी सिंप्लीफाई किया, वापस V A minus V B किया, ये वाला वी ए है, ये वाला वी बी है, इनको सब्ट्रैक्शन किया तो आंसर क्या आता है टू बाय थ्री, तो ऑप्शन सी आता है। ठीक है, चलो तो फाइनल अभी दो क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चंस बचे। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी में क्या है, यहाँ से 4 एम्पियर करंट जा रहा है, यहाँ पे बैटरी है 220 का और हीट प्रोड्यूस्ड फाइंड आउट करो बोला है, कैलोरी में करना है। तो कौन सा फॉर्मूला यूज किया है मैंने, I V into T, I square R भी चलता है लेकिन आर दिया नहीं है। आई वी टी, आई दिया है 4, वी दिया है 220, कितने टाइम के लिए, 4.2 मिनट्स के लिए, तो सेकंड्स में कन्वर्ट के लिए इंटू 60, ये आंसर आता है जूल्स में। तो इसको कैलोरी में कन्वर्ट करने के लिए 4.2 से डिवाइड करना पड़ता है, तो इतना आंसर आता है। ठीक है, ऑप्शन ए आंसर आता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 44 है, उसमें थोड़ा गलती है, ऑप्शन में माइनस है, यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट दिया है, ऑप्शन में यहाँ पे माइनस है, माइनस नहीं चाहिए, यहाँ पे प्लस चाहिए। तो इसमें कौन सा भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। डी ऑप्शन में एक प्रॉब्लम था, यहाँ पे माइनस की जगह प्लस रहता तो वो बराबर था, लेकिन वो वहाँ पे माइनस है तो गलत है वो भी, तो बोनस आएगा ये। ठीक है, एक बार मैं एक्सप्लेन करता हूँ फिर भी जिनको पता नहीं है उनको। तो कैसे कैसा गया है, A C D E A, A C D E A, इस लूप के लिए किरचॉफ का सेकेंड इक्वेशन अप्लाई करना है। तो वो 40 और 1 के लिए मैंने ऐड करके लिखा है और यहाँ पे 1 और 20 था उसको भी ऐड करके 21 लिखा है। तो हम लोग राइट की तरफ जा रहे हैं और करंट लेफ्ट की तरफ आ रहा है, तो I R क्या रहेगा, माइनस। ऑपोजिट डायरेक्शन के लिए I R क्या रहता है, माइनस। तो 41 one into I three plus battery के लिए कैसा है, sign of second terminal. Tracing करते वक्त पहले पॉजिटिव लगता है बाद में निगेटिव, तो बाद में जो लगता है उसका साइन, बाद में लगता है निगेटिव तो माइनस फोर्टी फाइव प्लस हम लोग नीचे जा रहे हैं सी से डी और करंट कैसा आ रहा है ऊपर, ऑपोजिट डायरेक्शन है इसलिए अगेन प्लस I R, तो आई आई टू है आर ट्वेंटी वन. और यहाँ से इधर जाते वक्त ये वाला बैटरी है 80, तो बाद में क्या लगता है, पॉजिटिव टर्मिनल लगता है, जो बाद में टर्मिनल लगता है उसका साइन देने का, जो टर्मिनल बाद में लगता है उसका साइन देने का, तो क्या प्लस, तो इज इक्वल टू जीरो. ठीक है, वीडियो देखने के बाद डाउट्स, सब डाउट्स एक बार खुद सॉल्व करो, फाइनल आंसर तक आता है, इजी है, ये क्या मैं सॉल्व करूंगा, क्यों सॉल्व करूंगा, सॉल्व करने से टाइम पास होगा, कुछ टाइम पास नहीं होगा, सॉल्व करोगे तो ही मार्क्स बढ़ेगा। सॉल्व करो, हर एक क्वेश्चन सॉल्व करो, जो भी मिस्टेक हुआ है हर एक क्वेश्चन सॉल्व करो तो ही नेक्स्ट एग्जाम में स्कोर बढ़ने वाला है। ठीक है, चलो।